कि अगर वो अपने पती को छोड़ के चली जाए तो वो कैसा महसूस करेगा ये विचार आते ही उसने एक कागज लिया और उस पे लिखा अब मैं तुम्हारे साथ और नहीं रह सकती मैं उप गई हूँ तुम्हारे साथ से मैं घर छोड़ के जा रही हूँ हमेशा के लिए उस पत्र को उसने टेबल पे रखा और जब पती के आने का टाइम हुआ तो उसकी प्रतिकिर्या देखने के लिए बेड के निचे छुप गई पती आया और उसने टेबल पे रखा पत्र पड़ा कुछ देर की चुपी के बाद उसने पत्र के निचे कुछ लिखा फिर वो दम मुक्त हो गया, शायद मेरी मुर्ख पत्नी को समझ आ गया कि वो मेरे लायक ही नहीं थी, आज वो घर से हमेशा के लिए चली गई, अब मैं आजाद हूँ तुमसे मिलने के लिए, मैं आ रहा हूँ कपडे बदल कर तुम्हारे पास, तुम तयार हो के मेरे घर के सामने वाल पार्क में आ जाओ अभी, कपडे बदल कर पती बाहर निकल गया, आसु भरी आखों से पत्नी बेड के निचे से निकली और कापते हाथों से पत्र के निचे लिखी लायन पढ़ी जिसमें लिखा था, बेड के नीचे से पैर दिख रहे है बावली, पार्क के पास वाली आस्के पकुमराै निचे से लिखार निचे से लिचास्प्ध द में आख एपनी आखर बेड भाषे कर दिय ए ख से बेड का सुन закон कर दी, कि एल ह।